नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से आपके अपने चैनल noblegyan में। आज हम बात करेंगे गुरुवार के उपायों के बारे में। गुरुवार को बृहस्पति ग्रह का दिन माना जाता है और इस दिन किए गए उपायों से जीवन में सुख समृद्धि, ज्ञान और धन की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं कुछ विशेष गुरुवार के उपायों के बारे में। गुरुवार के उपाय। एक, भगवान विष्णु की पूजा। गुरुवार को भगवान विष्णु की पूजा करें और विष्णु सहस्रनाम का पाठ करें। इससे घर में सुख समृद्धि और शांति बनी रहती है। पीले फूल और पीले वस्त्र अर्पित करें। दो, पीले वस्त्र पहने। इस दिन पीले रंग के कपड़े पहने। पीला रंग बृहस्पति ग्रह का प्रतीक है और इसे पहनने से बृहस्पति की कृपा प्राप्त होती है। तीन, बृहस्पति मंत्र का जाप। बृहस्पतये नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। यह मंत्र जीवन में ज्ञान, धन और सुख समृद्धि लाता है। चार, दान और सेवा। गुरुवार को केले के पेड़ की पूजा करें और उसे जल चढ़ाएं। जरूरतमंदों को पीले वस्त्र, चने की दाल और हल्दी का दान करें। इससे बृहस्पति ग्रह की कृपा प्राप्त होती है। पांच, विशेष भोजन। इस दिन चने की दाल, पीले चावल और केले का सेवन करें। इन चीजों का सेवन करने से बृहस्पति की अनुकूलता बढ़ती है। छह, गुरु के आशीर्वाद। अपने गुरु या शिक्षक से आशीर्वाद लें। गुरु का आशीर्वाद जीवन में सकारात्मक ऊर्जा लाता है और बृहस्पति की कृपा प्राप्त होती है। सात, व्रत और उपवास। गुरुवार को व्रत रखें और भगवान विष्णु की कथा सुनें। यह व्रत आर्थिक समस्याओं को दूर करने में सहायक होता है। आठ, केले के पेड़ की पूजा। गुरुवार को केले के पेड़ की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। केले के पेड़ पर जल चढ़ाएं और पीले फूल चढ़ाएं। नौ, हनुमान जी की पूजा। गुरुवार को हनुमान जी की पूजा भी लाभदायक होती है। हनुमान चालीसा का पाठ करें और उन्हें गुड़ और चने का भोग लगाएं। निष्कर्ष, गुरुवार के उपायों से जीवन में सुख समृद्धि, ज्ञान और धन की प्राप्ति होती है। इन उपायों को नियमित रूप से करने से बृहस्पति ग्रह की अनुकूलता प्राप्त होती है और जीवन में खुशहाली बनी रहती है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में जय बृहस्पति जरूर लिखें। हम जल्द ही एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। धन्यवाद।